दोस्तों, बॉलीवुड के खिलाड़ी एक्टर अक्षय कुमार, Sunil Shetty और Paresh Rawal ने Hera Pheri फ्रेंचाइजी के साथ हमें खूब हंसाया है, खूब एंटरटेन किया है और अब लंबे इंतजार के बाद आखिरकार Hera Pheri 3 आ रही है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ठीक सुना आपने, यहाँ तक कि फिरोज नाडियावाला ने इसकी शूटिंग भी शुरू करवा दी है। मुंबई के एम्पायर स्टूडियो में इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो गई है और ये भी कंफर्म हो गया है कि फिल्म में कार्तिक आर्यन नहीं बल्कि अक्षय कुमार, Sunil Shetty और Paresh Rawal की तिगड़ी नजर आएगी। इसी के साथ फिल्म से जुड़ी तीन और बड़ी अपडेट सामने आई है, जिसे सुनकर आप बेहद खुश हो जाएंगे। दोस्तों बता दें कि इस फिल्म को लेकर जितनी अटकलें अक्षय कुमार के साथ लग रही थी, उतनी ही अटकलें इस फिल्म की फीमेल एक्ट्रेस पर भी लग रही हैं। फैंस ये जानने के लिए बेहद एक्साइटेड हो गए हैं कि Hera Pheri के तीसरे पार्ट में कौन कौन सी एक्ट्रेसेस नजर आने वाली हैं। दोस्तों Hera Pheri के पहले पार्ट्स में आपने अनुराधा नाम बार बार सुना होगा। पहले दोनों पार्ट्स की एक्ट्रेसेस भी इस फिल्म का अहम हिस्सा रही थी, लेकिन अब इस फ्रेंचाइजी की तीसरी किस्त में फीमेल एक्ट्रेस के नए चेहरे देखने को मिलने वाले हैं। बता दें कि इस फिल्म की फीमेल कास्ट के लिए कीर्ति सेनन, रश्मिका मंदाना और दिशा पाटनी का नाम जोरों शोरों से सुनाई दे रहा है। बी टाउन में इस वक्त ऐसी खबरें तूल पकड़ रही हैं कि मेकर्स फीमेल एक्ट्रेसेस के लिए इन तीनों एक्ट्रेसेस का नाम फाइनल करने का मन बना रहे हैं। हालांकि अभी तक मेकर्स की तरफ से ऐसा कुछ भी फाइनल नहीं किया गया और ना ही इसे लेकर कोई ऑफिशियल बयान आया है, लेकिन ये खबर इस वक्त जोरों शोरों से चल रही है। दोस्तों बात करें इस फिल्म से जुड़ी दूसरी अपडेट की, तो ये अपडेट इस फिल्म के डायरेक्टर से जुड़ी हुई है। दरअसल जब इस प्रोजेक्ट को लेकर खबरें शुरू हुई थी तब इस फिल्म के डायरेक्टर को लेकर अनीस बज़मी का नाम सामने आ रहा था और अभी हाल ही में भी जब फिल्म की शूटिंग शुरू होने की खबर बॉलीवुड गलियारों से बाहर आई तब भी मेकर्स की तरफ से इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम नहीं बताया गया था, लेकिन अब इस फिल्म को कौन डायरेक्ट करेगा ये अनाउंस कर दिया गया है। दोस्तों बता दें कि इस फिल्म को अनीस बज़मी नहीं बल्कि फरहाद शामजी डायरेक्ट करेंगे, जिन्होंने हाउसफुल 3, हाउसफुल 4 और बच्चन पांडे जैसी फिल्में बनाई हैं। दोस्तों बताते चले कि मुंबई के एम्पायर स्टूडियो में Hera Pheri 3 का प्रोमो शूट चालू हो गया है, जो फैंस को अगले हफ्ते तक देखने को मिल जाएगा। दिलचस्प बात यह है कि इस फ्रेंचाइजी की पहली फिल्म भी इसी स्टूडियो में 24 साल पहले शूट हुई थी। दोस्तों बात करें इस फिल्म से जुड़ी तीसरी बड़ी अपडेट की, तो वो अपडेट इस फिल्म के टाइटल को लेकर आ रही है। आपको ये जानकर बड़ी हैरानी होगी, लेकिन सोशल मीडिया पर इस वक्त कुछ ऐसी खबरें भी चल रही हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि Hera Pheri 3 का नाम Hera Pheri 3 ऑफिशियली नहीं होगा बल्कि इसे Hera Pheri 4 कहा जाएगा। हालांकि ये एक अफवाह भी हो सकती है, लेकिन ऐसी खबरें जोरों शोरों से चल रही हैं, इसीलिए आपको जानना ये बहुत ज्यादा जरूरी है। हालांकि Hera Pheri 3 को Hera Pheri 3 ना कहकर Hera Pheri 4 क्यों कहा जाएगा, इसके पीछे की वजह भी अभी स्पष्ट नहीं हो पाई है, लेकिन ऐसी खबरें बहुत जोरों शोरों से सोशल मीडिया पर फैली हुई है। दोस्तों आपको ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और आप Hera Pheri का प्रोमो देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं ये भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।